चीन में कोरोना वायरस से हाहाकार मचा है। हर हफ्ते हजारों लोगों की मौत हो रही है। इन सब के बावजूद चीन लगातार आंकड़े छिपाकर यह बताने की कोशिश में जुटा है कि उसके यहाँ हालात सामान्य हैं। आंकड़े छिपाने को लेकर WHO कई बार चीन को फटकार भी लगा चुका है। इन सब के बीच चीन में कोरोना को लेकर बड़ा खुलासा हुआ है। चीन में अब तक 80 प्रतिशत आबादी कोरोना से संक्रमित हो चुकी है। इतना ही नहीं, यहाँ पिछले एक हफ्ता में तेरह हजार लोगों की मौत हुई है। यह पहला मौका नहीं है जब चीन को लेकर ऐसे खुलासे हुए जिनसे पता चलता है कि चीन में कोरोना किस तरह से तबाही मचा रहा है या आगे हालात कितने भयानक हो सकते हैं। आइए जानते हैं ऐसे ही 10 बड़े खुलासे इस वीडियो में, जिसमें पहला है चीन ने दिसंबर के पहले हफ्ते में सख्त जीरो कोविड पॉलिसी खत्म की थी। यह कोरोना की पहली लहर से लागू हुई थी। चीन में कोविड पॉलिसी का काफी विरोध हो रहा था। ऐसे में जिनपिंग सरकार ने जीरो कोविड पॉलिसी को खत्म करने का फैसला किया। इसके बाद चीन में तेजी से कोरोना के केस बढ़ने लगे। दूसरा खुलासा है कि चीन में पिछले एक महीने में करीब साठ हजार लोगों की मौत अस्पताल में हुई है। चीन के National Health Commission Medical Affair Department के डायरेक्टर जियाओ याहुई ने कुछ समय पहले ही खुलासा किया था कि देश में 8 दिसंबर से 12 जनवरी तक कुल उनसठ हजार नौ सौ अड़तीस लोगों की मौत अस्पताल में हुई है। अब हम लोग तीसरे खुलासे के बारे में बात करते हैं, जिसमें है कि चीन में पिछले एक हफ्ता में तेरह हजार लोगों ने महामारी से अपनी जान गंवाई है। चीन के प्रमुख वैज्ञानिक वू जुनियो ने दावा किया है कि चीन में हर 10 में से 8 लोगों को कोरोना संक्रमण हो चुका है। चीन के वैज्ञानिक का यह दावा ऐसे वक्त पर आया है जब चीन न्यू लूनर ईयर मना रहा है। न्यू ईयर की छुट्टियों पर लोग जमकर यात्राएं कर रहे हैं। ऐसे में चीन में एक और लहर का खतरा मंडराने लगा है। डर है कि चीन में कोरोना का संक्रमण ग्रामीण क्षेत्र में भी फैल ना जाए। चौथा खुलासा है कि चीन में कोरोना की स्थिति को लेकर दिसंबर में एक चौंकाने वाली रिपोर्ट सामने आई थी। यहां दिसंबर में 20 दिन में 25 करोड़ लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे। इस बात का खुलासा सरकारी दस्तावेज के लीक होने के बाद हुआ था। रेडियो फ्री एशिया ने सोशल मीडिया पर चल रहे दस्तावेजों का हवाला देते हुए खुलासा किया था कि दिसंबर महीने के पहले सप्ताह में जीरो कोविड पॉलिसी में छूट देने के बाद हालात भयावह हुए हैं और सिर्फ 20 दिन में ही पूरे चीन में करीब 250 मिलियन लोग कोविड 19 से प्रभावित हुए हैं। पांचवें नंबर का खुलासा है कि समाचार एजेंसी एएफपी की पिछले दिनों एक रिपोर्ट आई थी। इसके मुताबिक हेनान प्रांत के स्वास्थ्य आयोग के निदेशक कान क्वेंचेंग ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया था कि 6 जनवरी 2023 तक हेनान में कोरोना संक्रमण दर 89.0% था।
यानी हेनान में 99.4 मिलियन आबादी में 88.5 मिलियन आबादी कोरोना से संक्रमित है। इसका मतलब कि 9.94 करोड़ में से 8.84 करोड़ लोगों को कोरोना है। अब हम लोग छठे नंबर के खुलासे के बारे में बात करते हैं, जहां पर बताया गया है कि चीन में कोरोना से तबाही के हाल ही में कई वीडियो सामने आए थे। इसमें देखा जा सकता था कि चीन में अस्पतालों में लंबी लाइन लगी है, कई शहरों के अस्पताल में इलाज के लिए बेड नहीं बचे हैं, दवाओं की भारी कमी है। बीजिंग समेत कई प्रांत में चौंकाने वाले वीडियो सामने आए थे। यहाँ शमशानों में लंबी लंबी लाइनें लगी थी, लोगों को अंतिम संस्कार करने के लिए इंतजार करना पड़ रहा था। सातवां नंबर है कि उधर चीन की तबाही के बीच अपने बॉर्डर 8 जनवरी से पूरी तरह से खोल दिए। इतना ही नहीं, चीन से देश विदेश से आने वाले यात्रियों के लिए क्वारंटीन नियमों को भी खत्म कर दिया गया है। चीन ने कोरोना के मौत को लेकर भी नियमों में कई बदलाव किए हैं ताकि कोरोना से मौत के आंकड़े कम रहे। चीन के बॉर्डर खोलने के ऐलान के बाद अमेरिका, भारत और यूरोप के तमाम देशों में चीन से आने वाले यात्रियों को लेकर सख्ती बरतना शुरू कर दिया गया है। इटली में हाल ही में चीन से पहुंची दो फ्लाइटों में आधे से अधिक यात्री कोरोना से संक्रमित पाए गए थे। इसके बाद इटली ने चीन से आने वाले सभी यात्रियों को कोरोना टेस्टिंग का फैसला किया। दरअसल इटली 2020 जैसी गलती नहीं दोहराना चाहता है। तब इटली यूरोप का पहला देश था जहां कोरोना से सबसे ज्यादा तबाही मचाई गई थी। आठवें नंबर का खुलासा है कि चीन के चेंगदू में भी कोरोना ने भारी तबाही मचाई है। समाचार एजेंसी राइटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक यहां के सबसे बड़े अस्पताल हुएक्स में स्टाफ का कहना था कि वे कोरोना के मरीजों के इलाज में बहुत व्यस्त हैं। अस्पताल के एम्बुलेंस ड्राइवर ने पहचान न बताने की शर्त पे कहा कि मैं 30 साल से यहां काम कर रहा हूं, लेकिन अब तक इतना व्यस्त कभी नहीं रहा। अस्पतालों के अंदर और बाहर लंबी लाइनें लगी है। एम्बुलेंस में सवार सभी मरीजों को ऑक्सीजन दी जा रही है। अस्पताल के इमरजेंसी डिपार्टमेंट में तैनात मेडिकल स्टाफ ने बताया था कि ज़्यादातर मरीज कोरोना से संक्रमित हैं। अस्पताल में कोरोना की दवाइयों का स्टॉक नहीं है, मरीजों को सिर्फ सामान्य लक्षणों की दवाई दी जा रही है। नौवें नंबर के खुलासे के बारे में बात करते हैं, जिसके तहत चीन के बीजिंग, अनसन और शंघाई जैसे बड़े शहरों में तमाम ऐसे वीडियो सामने आए थे जिनमें तबाही के मंजर को साफ तौर पर देखा जा सकता था। इन शहरों में अस्पतालों में बेड नहीं बचे थे, जमीनों पर लेटकर मरीजों का इलाज किया जा रहा था। इतना ही नहीं, शमशानों में लंबी लंबी लाइनें लगी थी। हालात ये थे कि कहीं-कहीं शमशानों में एक हफ्ते की वेटिंग चल रही थी। अब हम लोग दसवें और अंतिम खुलासे के बारे में बात करते हैं, जिसके तहत कोरोना से जुड़े मौत के आंकड़े दुनिया के सामने ना आए, चीन इसकी पुरजोर कोशिश में जुटा है। लोगों को उनके परिजनों के शव अस्पताल में तभी दिए जा रहे हैं जब वे एक फॉर्म पर साइन कर रहे हैं। इनमें लोगों को यह लिखकर देना पड़ रहा है कि उनके परिजनों की मौत कोरोना से नहीं हुई है, कोई भी गलत दावा होता है तो उसके लिए मैं खुद जिम्मेदार हूं।